दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरीवाल को लेकर सुप्रीम कोट का बड़ा बयान सामने आया है। दरसल सुप्रीम कोट ने शुकरवार को E.D. से कहा कि वो लोकसभा चुनाव के मद्य नजर केजरीवाल की अंतरिम जमानत को लेकर विचार कर सकता है और एजेंसी इसके लिए तैयार रहे। केजरीवाल को 21 मार्च को आपकारी नीती से जुड़े मामले में गरफतार किया गया था। सुप्रिम कोट ने E.D. से कहा कि गरफतारी के खलाफ केजरीवाल की आजका पर सुनुवाई में समय लगने की संभावना है और इसलिए अदालत उन्हें अंतरिम जमानत देने पर जांच एजेंसी का पक्ष सुनने पर विचार कर रही है। वहीं E.D. ने साफ कर दिया कि वो केजरीवाल को अंतरिम जमानत देने का विरोध करेगी। E.D. ने आम आदमी पार्टी के डेता संजा सिंग को जमानत मिलने के बाद उनके बयानों की ओर इशारा किया और कहा देखिए वो किस तरह के बयान दे रहे हैं। वहीं सुप्रिम कोट ने कहा कि वो एजनसी को अपनी मंशा के बारे में बता रहा है ताकि साथ मई को जब अंतरिम जमानत का मुद्दा आए तो वो चौक ना जाए। कोट ने कहा हम सिर्फ कह रहे हैं कि हम अंतरिम जमानत पर सुनवाई करना चाहेंगे और ये नहीं कह रहे हैं कि हम अंतरिम जमानत दे ही देंगे। हम अंतरिम जमानत दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते। केद्रिवाल की और से पक्ष रख रहे वरिष्ट अधिवक्ता अबशेक सिंग्वी ने कोट से कहा कि 16 मार्च को चुनाब की गोशना की गई और 21 मार्च को केद्रिवाल को एडी ने उसके पास पिछले साल जुलाई से उपलब्द बयानों और सामग्रियों के आधार पर गिर तोचना की कि राजनेतिक दल होने के नाते आप PMLA की 1770 के दाइरे में नहीं आएंगे जो कंपनियों के अपरादों से संबंधित है कोट ने कहा आपकी दलीनों को स्वीकार करना मुश्किल है फिलाल आप केद्रिवाल के मामले में 7 मही पर निगाहें टिकी हुई है